नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज फोर्नेशन और मैं हूँ प्रेदर्सन बिहार इन दिनों चिलचलाती धूप और तेज गर्मी से परिसान है इस्थिती है कि हर दिन जो गर्मी है उसका रिकॉर्ड बनते जा रहा है यानि कि पारा अपने नए उचाईयों पर पहुँच रहा है इस्थिती है कि पिछले दस वर्सों के अगर हम गर्मी के रिकॉर्ड की बात करें तो वह सब तूट चुका है पारा इन दिनों 43 डिग्री के पार है तो ऐसे में बिहार में मानसून कवा आएगा इसे ले करके एक बड़ा इंतजार सब का है तो हम आपको ओशा दैं कि बिहार में मानसून जल्द ही आने वाला है मानसून की जो बारिस से वो बारिस अब ज vigil म जम होने वाली है और बाकाइदा भारत के दक्षणी भाद यानि की केरल में तो मानसून ने अपनी दस्तक दे भी दी है मानसून की बारिस केरल से ले करके अलग-अलग जो राज्य है उन तमाम जगों पर होनी शुरू हो चुकी है और बिहार में अगर हम मानसून की बात करें तो सामान अगर मौसम रहे तो ऐसी स्थिति में 15 जून का समय बिहार में मानसून के लिए माना जाता है लेकिन इस बार चुकी अब तक करिव एक सब्ता की देरी पर पहुंच चुका है तो ऐसे में बिहार में जो मानसूनी बारिस होगी वो मानसूनी बारिस भी अब थोरी सी देर से होगी दरसल जो भारत में मानसून का चक्र चलता है उसके अनुसार मानसून एक जून को केरल की तटों से तरकलाता है यानि कि भारत के सबसे दक्षनी हिस्से में सबसे पहले मानसून ने दस्तक देती है और इसके बाद यही मानसूनी बारिस धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ता है औ में मुख्य रूप से जो दक्षिन भारत के तमाम राजे हैं चाहे केरल हो करनाटक हो तमिलनाडो हो आंत्रप्रदेश हो या तिलंगाना हो इन सब के अक्तरिक जो पूर्वोत्तर भारत के राजे हैं यानि कि असम नगालेंड मिजोरम एक हालाय मरिपूर तिरिपूरा सिक्क् मौंसूनी बारिष पांच जून के आसपास होने लगती है लेकिन इस बारिस्थिति है कि मौंसूनी बारिष अभी तक केबल केरल पहुंची है यानि कि आज अब जब----- आत्रफ बीत चुके हैं तो यह मौंसून की बारिष भी एक सफ़ता देर से यहाँ पहुंची है वर ऐसी स्थिती में अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में इसके लिए जो मांसून के सामाने दिनों में आने का समय होता है वह दस से पंदरह जून के बीच का समय होता है लेकिन इस बार जब अभी मौनसून की बारिस खुद केरल आई है तो अगर हम बिहार और बिहार के साथ-साथ जो अनि देश के मध्यवरगी राजी हैं यानि कि मध्यप्रदेश, छतीसगर, जहारखंड, पश्चिमंगाल, ओडिसा तो इन राज्यों में इस बार मौनसून की बारिस करीब-करीब अगर इसी अनुमान और इसी गती से बादलों का जो प्रेसर है वो आगे बढ़ते रहा तो उस इस्तिती में करीब 22 से 25 जून के आसपास ऐसी इस्तिती में बिहार में मौनसून पहुँच सकता है यानि कि मौनसून की पुरू की बारिस है वो पुरू की बारिस 20 जून के आसपास से बिहार में होनी शुरू हो सकती है और उसके बाद जो मुख्य मौनसून की बारिस से वह होगी तो अगले एक सब्ता तक बिहार में गर्मी से फिलहाल तो निजात मिलने की संभाबना न के बराबर है और अगर हम मौसम विभाग के सूत्रों की माने तो अगले एक सब्ता तक जो गर्मी का सितम है वह बिहार सही देश के तमाम जो पुर्वी राजे हैं, दक्षिने राजे हैं और मध्य राजे हैं उन तमाम जगों पर इसी तरीके से बना रहेगा और इसके बाद 15 जून के बाद जो मौनसून की बारिस धीरे धीरे दक्षिन से उत्तर की उर बरेगी तो उस दोरान बिहार में भी मौनसूनी बारिस का असर पहली मरतबा 20 जून के आसपास देखने को मिल सकता है और अगर सब कुछ समाने रहा यानि कि किसी प्रकार की मौनसूनी बारिस में बाद हान नहीं आई तो 20 जून के बाद बिहार में जहमा जहम बारिस का दोर देखने को मिल सकता है तो बिहार में वैसे किसान जो खरीब की फसले हैं यानि कि धान की जो बुआई है उसके लिए इंतचार कर रहे हैं इसके अतरिक अन्य प्रकार की जो खेती की रस्ती है उसके लिए साथी साथ जो चिलचलाती धूप और गर्मी से परिशान बिहार के लोग हैं उन सब को इस लू से बरी राहत मौनसूनी बारिश से मिलेगी और यह सब करीब करीब एक सबता से दस दिन के बाद ही मिलने की संभावना है